आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question में हमें दे रखा है f(x जो हमारा है वो किसके इक्वल है, तो cos x square minus four times greatest integer function of x के इक्वल है, जहाँ पे हमारा x जो है वो जीरो से वन को बिलोंग करता है, ठीक है। वेयर ये जो greatest integer function of x ये बोल रहा है, ये जो x का बिग ब्रैकेट है वो जी I F यानी कि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को डिनोट करता है। तो बोल रखा है then f dash root pi by two की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो एक फर्स्ट डेरिवेटिव को इन्होंने एफ वन बोला है, ठीक है। तो एफ वन एक साइन होता है, इसको फर्स्ट डेरिवेटिव पढ़ते हैं अपन। तो f(x हमारा क्या है, f(x हमारा बेसिकली है cos of, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस, अब देखो अगर मेरा x जीरो से वन वेरी कर रहा होगा, अगर मेरा x जो है वो जीरो से वन वेरी कर रहा है, तो अपन क्लियरली बोल सकते हैं जो जी I F of x होता है वो हमारा क्या होता है, less than equal to x होता है इसका मीनिंग, ठीक है। यानी कि लेफ्ट हैंड साइड वाला जो हमारा नियरेस्ट इंटीजर होता है वही हमारा जी I F of x होता है, greatest integer function of x. तो यहाँ पे अगर मेरा जीरो से वन वेरी करता है एक्स, तो इसके लेफ्ट हैंड साइड हमारा जीरो है, तो इसकी जो वैल्यू होगी वो हमेशा जीरो होगी, ठीक है। तो अपन क्लियरली यहाँ से देख सकते हैं कि ये फोर टाइम्स जो लिखा हुआ है वो क्या लिखा हुआ है हमारा, ये ये जीरो लिखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि इसका वैल्यू जीरो हो गया, तो ये हमारा ये फंक्शन आ गया। अब इस फंक्शन का वैल्यू हम अपन यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकते हैं f x is equal to cos of x square. अब फंक्शन हमारा ये बन गया, हमें डेरिवेटिव चाहिए तो अपन कर देंगे इसको डिफ्रेंशिएट, ठीक है, डिफ्रेंशिएट। अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूंगा तो हमें क्या मिलेगा, देखो f dash x left hand side, तो हमें एफ डैश एक्स को मैं एफ वन एक्स बोल देता हूँ क्योंकि इन्होंने एफ वन लिखा है यहाँ पे, ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो ये f, f one x is equal to हमें क्या मिलेगा, cos x का अगर मैं डिफ्रेंशिएशन बोलूँ तो इसका डिफ्रेंशिएशन cos x का क्या होता है, माइनस साइन एक्स, और x के जगह पे एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है। अब चेन रूल से एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन होगा यहाँ पे x के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो ये आ गया f one x is equal to minus of sine x square और d x square by d x यानी कि टू एक्स, ठीक है, ये आ गया। हमें क्या वैल्यू चाहिए था, तो हमें वैल्यू चाहिए था यहाँ पे f one root pi by two का, ठीक है। तो x के जगह पे रूट पाई बाई टू रख देते हैं, तो यहाँ पे x के जगह पे रूट पाई बाई टू रखा, तो यह आ गया एफ वन यहाँ पे root pi by two is equal to minus of sine, ठीक है, रूट पाई बाई टू का स्क्वायर करूंगा तो क्या हो जाएगा पाई बाई फोर, ठीक है। और ये हमारा क्या आ चुका है टू इंटू, ठीक है, x के जगह पे अपन रखेंगे root pi by two, okay. तो ये वैल्यू रखा मैंने, तो यहाँ से अपन देखें तो ये टू से ये टू हमारा cancel, sine pi by four हमारा क्या होता है वन बाई रूट टू, ठीक है, तो minus one by root two और ये लिखा हुआ है रूट पाई, तो टोटल वैल्यू क्या बन गया हमारा, ये टोटल वैल्यू आ चुका है root pi divide by root two minus में, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो क्लियरली एफ वन यहाँ पे रूट पाई बाई टू की जो वैल्यू है वो हमारा मिल चुका है square root of pi by two, वो भी माइनस में, ठीक है। तो this is the answer for this question, ठीक है, थैंक यू।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।